Hello friends, good morning and welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज सुबह की क्लास में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है, जिसमें कि हम लोग कवर करते हैं करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और डेट दोस्तों, आज डेट है 12 अप्रैल। आज की क्लास में आपको मिलने वाले हैं 12 अप्रैल से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पिछली क्लासेस के तरीके इसको भी एंड तक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को समझिएगा और देखते हैं कितने क्वेश्चन आप लोग सही कर पाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो नीचे लगे रेड कलर के बटन को प्रेस करके उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें, ताकि सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। और दोस्तों, करंट अफेयर की पुरानी प्लेलिस्ट में जाकर के सभी पुरानी क्लासेस को जरूर देखिएगा। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए ट्विटर अभियान का शुभारंभ किया? तो दोस्तों, अभी डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए चूंकि लॉकडाउन चल रहा है, पूरा देश बंद है, तो इस टाइम में डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए एक बैंक ने ऑनलाइन ट्विटर पर एक अभियान प्रारंभ किया है, जो कि डिजिटल पेमेंट को आगे बढ़ाने के लिए हैशटैग अभियान है। तो ये दोस्तों आपका अभियान किस बैंक ने शुरू किया है? तो आपको पता है सभी बैंकों की प्रमुख बैंक कौन सी होती है? आरबीआई होती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो इसी ने ये ट्विटर अभियान प्रारंभ किया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। चलिए हम लोग बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर स्थित इंडियन इम्यूनो इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड IIL के नाम से इसको जाना जाता है, ने कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन विकसित करने के लिए ऑस्ट्रेलिया के ग्रिफिथ विश्वविद्यालय के साथ साझेदारी की, की है। तो दोस्तों, बहुत सी अलग-अलग कंपनियां, बहुत से कॉलेज इस समय सबसे ज़्यादा अगर किसी पर रीडिंग कर रहे हैं तो वो आपकी क्या है, कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस पर। तो इसको लेकर अलग-अलग संस्थान है वो वैक्सीन भी तैयार करने में लग गए हैं कि किस प्रकार से इसकी जो दवा है वो तैयार की जाए। तो इसी वैक्सीन को तैयार करने के लिए इंडियन एक संस्था है IIL के नाम से जानी जाती है, इसने ऑस्ट्रेलिया की ग्रिफिथ यूनिवर्सिटी के साथ ये समझौता किया है, साझेदारी की है। तो ये इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जल्दी से बताइएगा। तो इसका आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। हैदराबाद में स्थित है। हैदराबाद वर्तमान समय में आपके तेलंगाना की राजधानी है, आप लोगों को पता होगा। और आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां बना दी गई, वो भी आपको करंट अफेयर के अंतर्गत बहुत अच्छे से बताया था, बहुत बार बताया था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको प्रत्येक चीज़ अच्छे से याद होगी, प्रत्येक क्वेश्चन आप लोग आसानी से समझ पा रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया, 10 अप्रैल 2020 को किस देश की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी देशों के ऊर्जा मंत्रियों की बैठक का आयोजन किया गया। तो दोस्तों अभी कुछ दिन पहले जी ट्वेंटी देश के प्रमुखों की बैठक हुई थी जो कि मुख्य रूप से कोविड नाइन्टीन पर आधारित थी, लेकिन उसके बाद एक बार फिर से जी ट्वेंटी देशों की एक बैठक बुलाई गई थी। इसकी अध्यक्षता किसने की थी, किसने ये बैठक बुलाई थी, आपको बताना है। और ये बैठक जो थी प्रत्येक देश के ऊर्जा मंत्री की थी। किसकी थी? वहाँ के ऊर्जा मंत्रियों की ऊर्जा को लेकर के विशेष वार्तालाप का अभियान एक चला था और इस वार्तालाप की बैठक का आयोजन की अध्यक्षता किस देश ने की थी। हालांकि ये पूरी बैठक जो हुई थी, ये आपकी पूरी बैठक एक ऑनलाइन माध्यम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित की गई थी और इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सऊदी अरब ने इस बैठक का आयोजन प्रारंभ किया था, अध्यक्षता की थी और इसे बुलाया भी इसी देश ने था, सऊदी अरब ने बुलाया था। साथ ही साथ आपको एक और खबर दे दें तो सऊदी अरब के जो प्रिंस हैं उनके पूरे परिवार में कोरोना वायरस के लक्षण देखने को मिले हैं। प्रिंस जो हैं उनमें पॉजिटिव भी पाया गया है, तो वो सभी लोग क्वारंटाइन में चले गए हैं। आप लोग भी अगर घर पर रहें तो बिल्कुल सुरक्षित रहना है दोस्तों, बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलना है। और अगला क्वेश्चन आपका एक इसी पर आधारित होने वाला है, देखिए जल्दी से। तो क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के चलते पूरे देश में कितने समय के लिए लॉकडाउन बढ़ाने की मांग की गई है। दोस्तों कोरोना वायरस काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, इसको लेकर पूरे देश में जो लॉकडाउन का टाइम है वो बढ़ाने की बात की जा रही है, ताकि लॉकडाउन के समय को धीरे धीरे करके और आगे ले जाया जाए और जब तक देश पूरी तरह से सुरक्षित ना हो जाए इसको पूर्ण रूप से ना खोला जाए। तो आज इसको लेकर कल नरेंद्र मोदी जी ने अन्य राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं उन लोगों से बातचीत की थी। सभी राज्यों ने लगभग लॉकडाउन को आगे बढ़ाने पर सहमति जताई थी। तो इसको लेकर जो खबर आ रही है, जो न्यूज़ मिल रही है, कितने समय के लिए इस लॉकडाउन को बढ़ाया जा रहा है। तो दोस्तों अभी तक जो खबर आ रही है, हालांकि अभी ऑफिशियल खबर नहीं आई है, लेकिन फिर भी आपको बता दें इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। दो सप्ताह के लिए यानी कि 14 अप्रैल तक है अभी, और इसे बढ़ा करके 30 अप्रैल तक किया जाना है, लॉकडाउन है। हालांकि अभी ऑफिशियल न्यूज़ का पता करते रहिए, कल या परसों तक आपकी ऑफिशियल न्यूज़ भी जारी कर दी जाएगी, जिसमें कि इस टाइम को लॉकडाउन के समय को बढ़ाया जा रहा है। लगभग सभी राज्य इसको और आगे तक बढ़ा चुके हैं, पहले से ही कुछ राज्यों ने 30 अप्रैल तक, 1 मई तक बढ़ा दिया है। तो उम्मीद करते हैं कि इस 15 दिन के समय में कोरोना वायरस को लेकर कुछ ना कुछ सफलता जरूर मिलेगी और भारत में मामले भी कम होने लगेंगे। इसके लिए आप सभी लोगों की भागीदारिता बहुत ही ज़रूरी है। घर पर रहकर अच्छे से अपनी तैयारी करिए, कहीं भी बाहर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने वित्त वर्ष 2020-2021 में भारत की जीडीपी घटाकर 4.8% रहने का अनुमान लगाया है? दोस्तों अलग-अलग संस्थान हैं, अलग-अलग संगठन हैं जिन्होंने भारत की जीडीपी को लेकर और विश्व की जीडीपी को लेकर कई कयास लगाए हुए हैं। तो इसी एक संगठन ने बताया कि भारत की जीडीपी जो कि पहले 5.1 प्रतिशत होने वाली थी, उसे फिर से घटा के 4.8 प्रतिशत कर दिया है। किसकी वजह से? कोरोना वायरस की वजह से पूरा विश्व मंदी की ओर जा सकता है। तो इसका आपका दोस्तों सी नंबर ऑप्शन है, संयुक्त राष्ट्र संगठन है, आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा, विश्व का सबसे बड़ा संगठन है और इसी संगठन ने भारत की जो जीडीपी दर है उसे घटा करके 4.8 कर दिया है 5.1 से। 5 नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 6 आपके सामने, सभी क्वेश्चंस को देखिए, कम से कम समय में डेली आपके लिए क्लास लेकर इन सभी क्वेश्चंस को कवर कराया जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, किस डिजिटल बैंक ने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ मिलकर के कोविड नाइन्टीन बीमा पॉलिसी लॉन्च की है? दोस्तों लगभग सभी बीमा पॉलिसी की जो कंपनियां हैं, इंश्योरेंस की कंपनियां, इन्होंने अलग-अलग रूप में कहीं ना कहीं से पेमेंट बैंक के माध्यम से, ऑनलाइन पेमेंट के माध्यम से कोविड नाइन्टीन बीमा पॉलिसी प्रारंभ कर दी हैं। और मेन बात यह है कि ये पॉलिसी जो है इनमें किसी भी प्रकार की कोई ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स या कोई चीज़ नहीं मांग रहे हैं, डायरेक्टली ऑनलाइन ही इसका भुगतान करके ही आप लोग पॉलिसी ले सकते हैं। तो अभी हाल ही में भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने भी इस तरह का कोविड नाइन्टीन बीमा पॉलिसी को लॉन्च किया है, किस डिजिटल बैंक के साथ मिलकर के लॉन्च किया है? क्वेश्चन नंबर 6 है। क्वेश्चन नंबर 6 का आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा ये आपको बताना। तो दोस्तों इसका आपका क्वेश्चन नंबर 6 का ए ऑप्शन है, एयरटेल पेमेंट्स बैंक। इसने हाल ही में भारतीय एक्सा इंश्योरेंस के साथ मिलकर के कोविड नाइन्टीन का बीमा पॉलिसी जारी की है। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 6 का। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर। हाल ही में किस देश में कैबिनेट ने राष्ट्रपति और सांसदों के वेतन में 30% की कटौती की है? तो दोस्तों अभी हाल ही में कैबिनेट में एक बैठक हुई थी, किस देश की बात हो रही है जहां पर राष्ट्रपति, सांसद, उपराष्ट्रपति यानी कि जितने भी पदाधिकारी लोग होते हैं इनकी सैलरी में 30% कटौती होगी। साथ ही साथ सांसद निधि को भी 2 वर्ष के लिए बंद कर दिया गया है। तो ये किस देश की बात है दोस्तों, कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सभी लोगों को पता होगा, इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसमें कि सांसद निधि को 2 वर्ष के लिए और जो आपके जितने भी सांसद व अन्य लोग हैं इनके 30% जो इनकी सैलरी है उसमें कटौती करने की बात कही गई है। और इसी की सीध में जाते हुए यूपी में भी इस तरह का एक आदेश जारी किया जा चुका है। इसको लेकर न्यूज़ आपको कल की डेट में देंगे। करंट अफेयर का क्वेश्चन आप लोग क्लास को जरूर देखेगा। क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने है, किस राष्ट्रीय संगठन ने हाल ही में बड़ी जगहों को सैनिटाइज करने के लिए ड्रोन तैयार किया है। तो दोस्तों अलग-अलग तरह के ड्रोन तैयार किए जा रहे हैं, अलग-अलग पीपीई किट्स हैं, इसके अलावा अन्य किट्स हैं, बहुत सी चीज़ें भारत में इस समय तैयार की जा रही हैं अलग-अलग संस्थानों में। तो उसी किट, उसी के अंतर्गत एक आपका सैनिटाइज़र की मशीन तैयार की गई, ड्रोन तैयार किया गया, जिसका काम सिर्फ और सिर्फ सैनिटाइज़ करना है, जिसका काम है दवा का छिड़काव करना, इसी को सैनिटाइज़ करना कहते हैं। तो बड़ी जगहों पर पार्क हो गए, जैसे कोई रोड हो गया, इन सभी स्थानों पर इसको, इसके माध्यम से, इस ड्रोन के माध्यम से सैनिटाइज किया जा सकता है। और ये जो बनाया ये आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन है, आईआईटी गुवाहाटी ने इस ड्रोन को तैयार किया है। इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों से एंड में क्वेश्चन पूछा जाता है, उसका आंसर आप लोग अधिक से अधिक संख्या में जरूर दिया करिए। आपके सभी ऑप्शंस हम पढ़ते हैं और, और आज की क्लास में आपको कल के क्वेश्चन के आंसर भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत बायोटेक ने कोरोफ्लू वैक्सीन तैयार करने के लिए किस देश की कंपनी फ्लूजेन के साथ करार किया है? तो दोस्तों भारत बायोटेक भारत की कंपनी है और इसने कोरोफ्लू नाम की वैक्सीन तैयार करने की बात कही है। ये दोनों मिलकर के कंपनी है फ्लूजेन और भारत, भारत बायोटेक, इन दोनों ने मिलकर कोरोफ्लू कोरोना वायरस से संबंधित वैक्सीन की तैयारी में लगे हुए हैं। तो ये फ्लूजेन जो कंपनी है ये किस देश की कंपनी है ये आप लोगों को बताना है। कौन सा ऑप्शन आपका इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सभी ऑप्शंस देखिए और जल्दी से आंसर करिए। तो इसका आपका दोस्तों बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अमेरिका की कंपनी है फ्लूजेन और इसने ही अभी भारत बायोटेक के साथ समझौता करके कोरोफ्लू नाम की वैक्सीन तैयार करने में लगा हुआ है। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि भारत की में तैयार की जाने वाली हाइड्रोक्सी क्लोरोक्लोर क्लोरोडाइफिन नामक दवा जो कि मलेरिया के काम में आती है, मलेरिया बीमारी से लड़ने के काम में आती है, उसे ही वर्तमान समय में कोरोना से लड़ने के लिए प्रयोग में लगाया जा रहा है। तो इस दवा को पूर्णतः उत्पादन जो होता है भारत में होता है और भारत से कई देशों ने मदद मांगी है, जिसमें अमेरिका, ब्राज़ील जैसे बड़े-बड़े देश शामिल हैं। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन क्लियर हो जाएगा। प्रत्येक चीज़ को समझते रहिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, फीफा द्वारा जारी नवीनतम रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा? चारों ऑप्शन आपने पढ़ लिए होंगे दोस्तों। फीफा जो कि कह सकते हैं फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था है, इसी के माध्यम से फीफा वर्ल्ड कप कराया जाता है। इसने हाल ही में रैंकिंग जारी की है और इस रैंकिंग के अंतर्गत भारत का जो स्थान है वो एक सौ आठवां स्थान है, जो कि पिछली बार का ही स्थान है। पिछली बार जब रैंकिंग हुई थी वही स्थान इस बार भी मिला है। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। 108वें स्थान पर भारत बरकरार है। और साथ ही साथ आपको बता दें तो पहले नंबर पर बेल्जियम है, बेल्जियम देश जो वो पहले नंबर पर है, दूसरे पर फ्रांस है और तीसरे पर ब्राज़ील है। ये इस प्रकार से इनकी जो रैंकिंग है वो याद रखिएगा। पहले पर बेल्जियम, दूसरे पर फ्रांस, तीसरे पर ब्राज़ील और 108वें नंबर पर भारत है इस श्रेणी में, याद रखिएगा।
अब आज का अंतिम क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित शांति हीरानंद चावला का निधन हाल ही में हो गया है, वे किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है इनको और शांति हीरानंद चावला इनका नाम है दोस्तों। तो इनका जो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, ये एक बहुत प्रसिद्ध गायिका हैं, गायिकी के ही क्षेत्र में इनको पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया। इलेवन नंबर क्वेश्चन का आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों, गायकी के क्षेत्र में इनको ये पुरस्कार दिया गया। दोस्तों आज के सभी क्वेश्चंस कंप्लीट हुए, उम्मीद करते हैं आपको आज की क्लास पसंद आई होगी, क्वेश्चंस भी अच्छे लगे होंगे। तो दोस्तों कल की क्लास में हमने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था और क्वेश्चन था फाइव टी प्लान जो लागू किया गया कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, ये किस देश ने लागू किया, किस देश के किस राज्य में किया गया? तो दोस्तों दिल्ली में इसे अरविंद केजरीवाल की सरकार ने लागू किया है और इसको लेकर जो सही आंसर आए वो दोस्तों ललिता पांडे जी का है, राम सेवक जी का है, पूरा पूना वर्मा, पूजा वर्मा जी का आंसर आया, सीनू यादव जी का आया है। इसके अलावा पूजा देवी जी, अंकित जी, इन सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किया है। दोस्तों नाम आज हम लोग नीचे से ले रहे हैं जिनके नाम सामने आ रहे हैं, कुमारी गौरी जी, कविता जी, अब्बास जी, गौरव जी, विपिन जी, सुनील जी, इन सभी लोगों के आंसर बिल्कुल सटीक आए हैं। इसके अलावा वरुण जी ने इसको डिस्क्राइब भी किया, इन्होंने बताया कि CM of New Delhi government announce five T plan for corona virus, और इन्होंने फाइव टी की फुल फॉर्म यानी कि पाँच टी जो उसमें आए हैं, testing, tracking, treatment, team work and tracing, ये इन्होंने पांचों जो फाइव टी के अंतर्गत टी आए हैं उनके बारे में भी बताया। काफ़ी अन्य लोगों ने भी बहुत अच्छे अच्छे आंसर किए, निवेदिता जी हो गई, सांभवी जी, अवनीश जी, अन्य लोगों के आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में पढ़ सकते हैं। इसी प्रकार से अपना सहयोग बनाकर आंसर जरूर करते हैं। दोस्तों अब आज का प्रश्न आपके सामने है, विजडन द्वारा leading cricketer of the year 2020 का पुरस्कार किसको दिया गया? अधिक से अधिक संख्या में दोस्तों अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर करते रहिए, क्लासेस को शेयर करते रहिए। क्वेश्चन अगर पसंद आए तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ताकि आपकी सुबह डेली छः बजे साढ़े छः बजे की जो क्लास आती है इसी प्रकार से चलती रहे, बस आपका सहयोग मिलता रहे। अधिक से अधिक क्लास को देखते रहिए, शेयर करते रहिए। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं शाम की सीटेट की क्लास में। अब जाइए प्लेलिस्ट में जाकर के पुरानी क्लासेस को जरूर देखिए। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।